करेंगे तो आपको याद आएगा कि कोई अंजानी व्यक्ती ने भी आपको कभी मदद की थी कहीं बार तो ऐसा भी होता है आपको लगता है कि यह जो मदद मिली साइध भगवान से ही मुझे यह मदद मिली है कोई मानव यह मदद नहीं कर सकता है तो जो भी हमें मदद मिल रही है तो ऐसा भी कहा जाता है कि जीवजन्तों का वुर्क्षों का भी बहुत ही उपकार मानना चाहिए ग्रेटीट्यूड की फिलिंग होनी चाहिए क्योंकि अगर सभी जीवजन्तों को मार दिया जाए तो हम दस दिन भी जिन्दा नहीं रह सकते हैं यह सारी हमारी Ecosystem है वह प्राणियों पर पहुधों पर सबके उपर हम निर्भर है तो जिसे कहा गया है कि Attitude of gratitude की उपकार की भावना उपकार की भावना रखनी एक बात है और उसको करना, उसको अनुभाव करना, कहें कि आपको वह सोच करके आप गदगद हो जाओ, आखों से आसू आजाए, आपके रौंटे खड़े हो जाए, तो वह बहुत बड़ी प्रापती है। WISDOM OF THE DAY To have gratitude for the smallest act of kindness is good, but deeply feeling the gratitude creates ripples of positivity within and around you. झाल